जय हिंद दोस्तों, सारे के सारे साथियों को नमस्कार। मैं कृष्ण शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं Wisdom Nursing के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आप सभी सारे के सारे स्वस्थ, मस्त और व्यवस्थ होंगे। देखिएगा आज फिर से अपन देखने जा रहे हैं Question Of The Day. आज का क्या अपना क्वेश्चन है, सारे के सारे एक बार ध्यान जमाए रखना, पांच मिनट के लिए पूरा का पूरा आपको समझ में आने वाला है। क्या बोला है, the lower uterine segment is formed from, यानी कि जो लोअर यूट्राइन सेगमेंट है वह किससे मिलकर बना हुआ होता है। देखिएगा अभी आपको समझाऊंगा। ऑप्शन ए में सर्विक्स है, ऑप्शन बी में isthmus and cervix, option C में body and uterus and D में है दोस्तों इस्थमस। क्या होगा इसका राइट आंसर, सोच लिया होगा माइंड में। देखिएगा अभी इसका ढूंढने चलते हैं अपन, क्या क्या होगा सर इसका सही जवाब, उसकी बात करने जा रहे हैं। देख लीजिएगा जो यूट्रस होता है दोस्तों, इसके होते हैं चार पार्ट। जब आपसे पूछेगी सर जो यूट्रस होता है इसके कितने पार्ट होते हैं, तो एक तो होता है सर फंडस। क्या होता है दोस्तों, फंडस होता है। एक होता है सर हमारा बॉडी, क्या होता है यूट्रस के अंदर पाई जाती है बॉडी। और एक नीचे की साइड क्या पाया जाता है सर हमारा सर्विक्स पाया जाता है। क्या पाया जाता है दोस्तों, सर्विक्स। जो इनको बीच में से जोड़ता है सर्विक्स एंड बॉडी को, उसे बोला जाता है इस्थमस। क्या बोला जाता है, इस्थमस बोला जाता है सर। ठीक है, चार पार्ट होते हैं यूट्रस के। और इनके अंदर बात की जाए कि सर सेगमेंट कितने होते हैं यूट्रस के, तो जवाब में देख के आना कि सर यूट्रस के दो सेगमेंट देखने को मिलते हैं। देख लीजिएगा दोस्तों, इस यूट्रस को मैं बांट रहा हूं दो भागों में। कितने भागों में, दो में। तो ये जो ऊपर वाला है ये तो बोला जाएगा upper uterine segment, upper uterine, uterine segment के नाम से सेगमेंट इसे बोलते हैं। और ये जो नीचे की साइड बच गया इसे बोला जाता है lower uterine segment, lower uterine segment के नाम से, सेगमेंट के नाम से इसे जानते हैं। यानी कि दो सेगमेंट। सर इसमें तो कौन-कौन से पार्ट आ गए, तो आपको दिखाई दे रहा होगा ऊपर कौन से पार्ट है सर, फंडस और बॉडी। यानी कि जो अपर यूट्राइन सेगमेंट है उसमें एक तो होता है दोस्तों fundus, fundus and sir body, ये तो पाए जाते हैं अपर यूट्राइन सेगमेंट में। और सर दूसरा बच गया हमारा इस्थमस, इस्थमस एंड सर क्या सर्विक्स, ये होते हैं लोअर यूट्राइन सेगमेंट के अंदर। इसके दोनों तरफ दो फेलोपियन ट्यूब पाई जाती हैं, दो ओवरी होती हैं, ओवरी ओवरियन लिगामेंट से जुड़ी हुई होती हैं। तो अपने को क्या पूछा था कि जो लोअर यूट्राइन सेगमेंट है वह किस किस से मिलकर बना हुआ होता है। आ, मुझे तो लग रहा है कि आपको समझ में आ गया होगा किस किस से मिलकर बना।
सर देखिएगा ये नीचे की साइड इस्थमस एंड सर्विक्स, इससे मिलकर बनता है लोअर यूट्राइन सेगमेंट। अपर की साइड कौन सा सर? फंडस, एंड दूसरा वाला कौन सा है सर हमारा पाया जाता है बॉडी। ये होते हैं हमारा अपर यूट्राइन सेगमेंट में। तो इसके राइट ऑप्शन की बात करें, क्या होगा सर्विक्स? बिल्कुल होगा, लेकिन अकेला नहीं सर, इस्थमस एंड सर्विक्स। बिल्कुल सर, इसका राइट ऑप्शन क्या होगा दोस्तों? बी देखने को मिलेगा, बी। सी के अंदर body and uterus, body and uterus, sorry body of uterus, बिल्कुल सर ये है, लेकिन किसमें होगा? अपर यूट्राइन सेगमेंट के अंदर। इस्थमस होता है, लेकिन ये क्या होगा दोस्तों? अकेला नहीं होता। तो राइट ऑप्शन क्या होगा? बी होगा। अगर आपको समझ में आया तो मुझे कमेंट्स करके जरूर बताना। जय हिंद, जय Bharat, love you all of you.